मुंबई माराठी पत्रकार संग में बहुजन समाज पालिटी के और से मुंबई अध्यक्ष शुरेश भिमरा विद्यागर जी द्वाराया पत्रकार वारता का आईजन किया गया इस दवरान उनका कहना था कि सुरक्षा रक्षक मंडल में बहुजन समाज पालिटी के सच्चिव संगे उपादय तथा तत्कालिन कामगार मंत्री प्रकाश मेता का हाथ है इन्हों ने अपने पद पे रहते हुए यहां के जो सुरम सुरक्षा याने की मुंबई का मुंबई सुरक्षा रक्षक मंडल मुंबई बुरन मुंबई और ठाने इसके अंतरगत अपने एक पदाधिकारी भारती जन्ता पार्टी के सच्चिव माराश के सच्चिव उपाद्या इनके माद्यम से बेकाइदेशीर ब्रटाचारी मार्क से यहाँ पे लोगों को यह सुरक्षा मंडल में भरती कराया गया है और इसमें काफी पैसे का लेंदिन हुआ है और जो लोग इसके लायक थे जो लोग पात्र थे जो लोग इसके हगदार थे उनको यहांके उनके हग से उनको प्रावलंबित किया गया है उनको यह हग दिया नहीं गया है और यहांके जो लोग है जो बोगस लोग है यह भरती यहां पे की गई है यह भरती के अंतरगत यह म हुमारे जो तत्कालिन मंडल के अद्देक्स है मंडल के सची हुआ है और कामगार आयुक्त इन्होंने ये स्केंडल करके ये भरती का आयुजन किया था और उन्होंने वो नियुजन करके एक स्केंडल की तोर पर ये अपने एजेंट रोक कर एजेंट लगा कर ये भरती की है और इस भरती में जो कागजात दिये गए है candidate के वो बोगस है, हजरी पट बोगस है, यानि की जो हमारी जो कागत पत्र है यानि papers है, जो भी लोग हगदार थे उनको यहाँ पे नहीं मिला है, उनके उपर अन्य हुआ है और जो लोगों ने पैसा दिया है, लोगों के agent के थ्रो उनको यहाँ पे भरती किया गया है, यह जो हमारी मांग है बहुजन समाच पार्टी की, कि इस प्रकरन का, इस subject का माराष्ट गोवर्मेंट ने नयायले इन, यानि की judicial inquiry करनी चीए, judicial inquiry करके या और judicial inquiry करने के पहले, यह जो मंत्री है, यह मंत्री अगर पद पे रहेंगे, तो judicial inquiry, नीश्वार्थ और पारदर्शक नहीं हो सकती है, इसके लिए उनका resign लेना चीए, और उनका resign लेके उनको पदमुक्त करके इस प्रकरन का नैलेंग, जो inquiry होना चीए, और inquiry होके जो दोसी लोग है, उनके पर कानूनन कारवाई होनी चीए, अगर यह सरकार ने 15 दिन में निरने नहीं लिया, तो माजाद मैदान पे जो लोग हमारे भाई है, जो हमारे लोग है, जिनके उपर अन्याय हुआ है, उनको नोकरी नहीं मिली है, वो लायक होते हुए भी, उनके साथ लेकर हम उनके अन्याय के खिलाफ, अजाद मैदान में इस सरकार के खिलाफ हम लोग भाई है जो लायक थे इसलिए कि ये हगदर थे उनको यहाँ पे उनको नोक्री नहीं दी गई है बोगस लोगों को नोक्री में समाविष्ट किया गया है सुरक्षा मुंडल में मेंबर बनाया गया है उनको नोक्रिया दी जा रही है और ये जो नोक्री है ये नोक्री जिनको म इनों ने लिखके दिया है कि भाई विशेश खाब बाब याने कि स्पेशल केस करके इनको भरती किया जाए ये भारती जनता पार्टी के अपने लोग है इनको ये सरकारी यंत्रनाका दुरुप्यप करके इनको नोकरियों में अपने कारेकरताओं को नोकरियों में इस्टैब और जो कोई भी हम किसी सेकुरूटी गार्ड के खिलाप नहीं है लेकिन जो लोग लायक है जो लोग लायबल है जो लोग पात्र है जो लोग इसके हगदार है उनको उनका हक मिलना चाहिए और जो लोग पैसा देके जो तिन तिन पाच पाच लाक रुपया देके लोगों को इ के खिलाब 15 दिन के बाद में धरना अंदोलन करेंगे कैमेरामेन संदेश के साथ विक्रम सिंग पुंडीर SNTV News मुंबई